दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में जिसका नाम है bhaktology, अंध भक्तों की शाखा, जहां पर हम लोग जम करके इन चड्डीधारी चिंटुओं की वाट लगाते हैं और साथ ही इनके सुप्रीम लीडर्स की खाट लगाने का काम करते हैं। आज मैं भक्तों के लॉजिक को ही यूज करके दोस्तों भक्तों को ही पूरी तरीके से एक्सपोज करने का काम करूंगा और मैं एक चैलेंज देना चाहता हूं उन भक्तों को इस वीडियो के शुरुआत में कि मैं उनको एक्सपोज करूंगा। अगर उनके अंदर जरा सी भी हिम्मत है तो अपनी दलील, अपना लॉजिक पेश करने का काम करें, फालतू की गाली गलौच ना करें, लॉजिक दें और मुझे गलत प्रूफ करके दिखाएं। मैं चैलेंज देता हूं ओपन यहां पर भक्तों को। सो बिना किसी देरी के सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूं कि ब्रह्मास्त्र मूवी है जो कि आलिया भट्ट रणबीर कपूर की मूवी है, 9 सितंबर को रिलीज होने वाली है। और ये जो अंधभक्तों की, बेरोजगारों की टोली है जो कि जगह जगह पहुंच जाती है, कभी इनको कहा जाता है कि तुम ताजमहल पहुंच जाओ, उसको तेजो महालय बनाने का काम करो, वहां पर हनुमान चालीसा पढ़ने का काम करो, सुंदरकांड करने का काम करो। कभी ये लोग कुतुब मीनार पहुंच जाते हैं, कभी ये लोग लुलु मॉल पहुंच जाते हैं। ये लोग फाइनली पहुंच चुके हैं ब्रह्मास्त्र को बॉयकॉट करने के लिए और सोशल मीडिया पे कहा जा रहा है boycott brahmastra. और इसी के साथ ये भी कहा जा रहा है कि पूरे बॉलीवुड को भी हम लोग बॉयकॉट करने का काम करेंगे। वो लोग जिनके पास बॉलीवुड की मूवी देखने के पैसे नहीं है, टिकट भरने के पैसे नहीं है, जिनको नरेंद्र मोदी ने ऐसी हालत में फक्कड़ बना करके छोड़ दिया है, वो जब बॉयकॉट की बातें करते दोस्तों तो मुझे सच में बहुत ज़्यादा हंसी आती है। बॉयकॉट laal singh Chaddha की बातें कही गई थी, लेकिन laal singh Chaddha ने इंटरनेशनल मार्केट में गुल खिला दिए बहुत बड़े, ये आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपकी स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं कि boycott brahmastra जो कहा जा रहा है उसमें लॉजिक क्या पेश किया जा रहा है, और जो लॉजिक पेश किया जा रहा है उसके हिसाब से अगर चला जाए तो नरेंद्र मोदी सबसे बड़े एंटी हिंदू होते हैं। जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए, अनन्या जो कि मुझे लगता है कि एक बॉट अकाउंट है, एक फेक अकाउंट है, उसके माध्यम से एक ट्वीट करा गया है जहां पर लिखा गया है कि just look at the picture, notice the differences, boycott Brahmastra. सबसे पहली बात, ब्रह्मास्त्र जो मूवी का नाम है, टाइटल है, वो अपने आप में ही एक हिंदूवादी शब्द है। अगर आप इसको बॉयकॉट कर रहे हो तो आप आखिरकार यहां पर आपका लॉजिक क्या है सबसे पहले समझ नहीं आता। लेकिन उसके बाद ये अनन्या जी का ट्वीट अगर देखा जाए तो यहां पर झंडे से ही आपको समझ में आ जाएगा कि आखिरकार मामला क्या है। उसके बाद नीचे एक फोटो है जहां पर Tollywood know how to respect Hinduism. फिर से ये कहा जा रहा है कि साउथ की इंडस्ट्री जो है कि वो हिंदुइज्म को रिस्पेक्ट करना जानती है, लेकिन बॉलीवुड हिंदुइज्म को बार बार इंसल्ट करने का काम करता है। दो फोटोज है रणबीर कपूर की, जहां पर रणबीर कपूर एक मंदिर की तरफ दौड़ रहे हैं और उन्होंने जूता पहनने का काम कर रखा है। एक जगह वो मंदिर की घंटी बजाने का काम कर रहे हैं, वहां भी उन्होंने जूता पहनने का काम करा है। अयान मुखर्जी जो कि मूवी के डायरेक्टर हैं, पहले इस चीज पे सफाई दे चुके हैं कि ये जो घंटा बजाया जा रहा था ये मंदिर के अंदर नहीं था, ये जो सीन शूट किया गया है ये मंदिर के अंदर का नहीं है। लेकिन भक्तों का दिमाग गोबर भरा पड़ा है तो समझ कैसे आएगा। नीचे केजीएफ चैप्टर 2 का एक सीन है जहां पर रॉकी भाई जो हैं वो सीढ़ियां चढ़ रहे हैं और उन्होंने जूते नहीं पहन रखे हैं। ये वैसे तो इतनी ज़्यादा ब्लर फोटो है कि इसमें क्लियरली कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, लेकिन फिर भी इसको मान लेते हैं एक बार को। अब सबसे पहली बात, रॉकी भाई बहुत अच्छे हैं, केजीएफ चैप्टर टू बहुत अच्छी मूवी थी। अगर इस लॉजिक से मैं चलूं तो भी अंधभक्त पूरी तरीके से यहां घिर जाते हैं। क्यों? क्योंकि केजीएफ चैप्टर टू जो थी उसमें उसको जो डिस्ट्रीब्यूट करने का काम किया था हिंदी लैंग्वेज में, वो एक्सेल एंटरटेनमेंट ने डिस्ट्रीब्यूट करने का काम किया था। आपको दिखा देना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर, यहां पर विकिपीडिया से पूरी इंफॉर्मेशन मैंने निकाली है। एक्सेल एंटरटेनमेंट और ए ए फिल्म्स, एक्सेल एंटरटेनमेंट किसकी प्रोडक्शन है, यानी कि अगर भक्तों के लॉजिक से चला जाए तो फरहान अख्तर बहुत अच्छा आदमी है जो कि केजीएफ चैप्टर टू या फिर रॉकी भाई जैसे लोगों को प्रमोट करने का यहां पर काम कर रहे थे। वही अंधभक्त इतने दोगले हैं कि फरहान अख्तर को भी गालियां देते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा आपको दिखाना चाहूंगा एक और कंपनी है जिसका नाम है ए ए फिल्म्स, और अगर आपको नहीं पता हो तो आपको ये भी बता देता हूं कि ए ए फिल्म्स जो है ये रवीना टंडन के हस्बैंड की कंपनी है, यानी कि एक और ऐसा नाम जो बॉलीवुड से काफी ज्यादा रिलेटेड है, बॉलीवुड से काफी ज्यादा लिंक्ड है। इन्होंने भी केजीएफ टू को डिस्ट्रीब्यूट करने का काम किया था, यानी कि रॉकी भाई को प्रमोट करने में या फिर रॉकी भाई को रॉकी भाई बनाने में इन लोगों का एक बहुत बड़ा हाथ है। फिर से दिखाना चाहता हूं कि चड्डीधारी चिंटू किस तरीके से अपने ही लॉजिक्स के हिसाब से घिरते हुए या फिर पिलते हुए नजर आते हैं। आपके सामने रखना चाहता हूं नरेंद्र मोदी का आज का एक ट्वीट जहां पर उन्होंने लिखा, to have got the opportunity to visit the Shri Kanchi Kamakoti Peetham. नीचे एक नरेंद्र मोदी ने फोटो पोस्ट करी है जिस फोटो में नरेंद्र मोदी खड़े हैं, पीछे उनकी सिक्योरिटी फोर्सेस खड़ी हैं, पंडित जी खड़े हैं और पीछे एक मंदिर आपको नजर आ रहा होगा। इस फोटो को जरा जूम करके आपको दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर, और भक्तों के मुंह पर उनका गोबर वाला करारा लॉजिक भी मारना चाहता हूं। इस फोटो को जूम करके देखेंगे तो यहां पर नरेंद्र मोदी ने भी जूते पहनने का काम करा हुआ है, जबकि इस फोटो में जो बाकी के सिक्योरिटी वाले लोग हैं या फिर मंदिर के जो लोग हैं उन्होंने कोई भी जूता नहीं पहना हुआ। इस फोटो को मैंने पोस्ट करने का काम किया तो कुछ अंधभक्त, कुछ चड्डीदारी चिंटू जो है वो पूरी तरीके से पगला गए। चड्डीदारी चिंटू निकल करके आया जिसने ये कहा कि नरेंद्र मोदी मंदिर के अंदर नहीं खड़े हैं। भाई अगर मंदिर के अंदर नहीं खड़े तो साथ में जो ज्योति है ये मंदिर के बाहर क्या कर रही है? कभी आपने देखा है कि मंदिर है उसके बाहर सड़क है और सड़क पे कोई जोत लगी हुई है? ऐसा कभी भी नहीं होता। मंदिर के अंदर उसकी प्रेमिसेस में ही ज्योति को लगाया जाता है। प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी जो होती है वो उनसे आगे चलने का यानी कि अहेड चलने का काम करती है। ऐसे में अगर प्रधानमंत्री चल के कहीं बाहर जा रहे हैं तो उनकी सिक्योरिटी उनसे पहले बाहर जाएगी, और ऐसे में अंडरस्टूड सी बात है कि जूते भी वो पहले ही पहनेंगे। लेकिन भक्तों के दिमाग में इतना गोबर है कि उनके दिमाग में ये बात घुसेगी नहीं ना। इसके अलावा दोस्तों आपको ये भी बता देना चाहता हूं कि शाहरुख खान को बॉयकॉट करने की बार बार बातें चल रही थी, क्योंकि शाहरुख खान की एक फोटो सामने आई थी हमारे इंडिपेंडेंस डे के ऊपर, जहां पर शाहरुख खान और उनके बच्चों ने जूते पहने हुए थे और पीछे हमारे देश का फ्लैग लगा हुआ था और कहा जा रहा था कि हमारे देश को, हमारे नेशनल फ्लैग को इंसल्ट करने का यहां पर काम किया गया। अगर उसी गोबर लॉजिक से मैं चलूं तो जरा कुछ और तस्वीर आपको दिखाना चाहता हूं। यह है अमित शाह की फोटो जहां पर वो फ्लैग के साइड में खड़े हैं, फ्लैग को उन्होंने होस्ट करने का काम किया है और यहां उन्होंने जूता पहना हुआ है। उसके अलावा एक और फोटो है जहां पर वो फ्लैग के सामने खड़े हैं, वहां पर भी उन्होंने जूता पहना हुआ है और बाकी बीजेपी के और नेता हैं जिन्होंने जूता पहना हुआ है इस फोटो के अंदर। इसके अलावा अमित शाह की त्रिपुरा की फोटो जहां पर इसी साल के शुरुआत में त्रिपुरा के एक मंदिर में गए थे, सारे सिक्योरिटी फोर्सेज ने जूते चप्पल नहीं पहन रखे, लेकिन अमित शाह ने यहां पर जूता पहना हुआ है। अगर मैं भक्तों के गोबर लॉजिक से बात करूं तो भक्त यहां पर खुद ही को एक्सपोज करने का काम कर रहे हैं पूरी तरीके से। अभी भक्तों के पिछवाड़े पे जरा और लाल मिर्च छिड़कना चाहता हूं, एक और आपको स्क्रीनशॉट दिखाना चाहता हूं आपके सामने। ss rajamouli जो कि आरआरआर फिल्म के डायरेक्टर थे, बाहुबली के डायरेक्टर थे और बहुत जाने माने फेस हैं अगर साउथ इंडस्ट्री की बात करी जाए। भक्त जो है ये बार बार कहते हैं कि बॉलीवुड को बॉयकॉट करो, साउथ इंडस्ट्री के लोग कितने अच्छे हैं। हाँ बहुत अच्छे हैं, तो इन्हीं अच्छे लोगों में से एक ss rajamouli ने एक ट्वीट करा है, जरा आपकी स्क्रीन पर रखता हूं और एक बार पढ़ के बता देता हूं। Brahmastra is one of its kind film in the Indian cinema. After travelling with Brahmastra for the past nine years, Ayan is finally bringing it on the big screens on September 9th. और नीचे जो वीडियो दे रखी है इसके अंदर ss rajamouli ने ब्रह्मास्त्र को पूरी तरीके से प्रमोट करने का काम किया था। यानी कि वो अंधभक्त जो सुबह से शाम तक boycott bollywood कहते हैं और कहते हैं कि साउथ की इंडस्ट्री बहुत अच्छी है, वहां के लोग बहुत अच्छे हैं, उस इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम जो है वो खुद ब्रह्मास्त्र को प्रमोट करने का काम कर रहा है। लगी ना अंधभक्तों मिर्चें। साथ ही दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं कि laal singh Chaddha जिसको भक्तों ने बॉयकॉट करने की बात करी थी, उसने इंटरनेशनल मार्केट में बहुत बड़े बड़े गुल खिला दिए हैं और कश्मीर फाइल्स के रिकॉर्ड को भी तोड़ने का काम कर दिया। आपके सामने खबर रखना चाहता हूं इन शॉर्ट्स के माध्यम से, Laal Singh Chaddha becomes highest grossing film in the international box office in 2022। ने जो है सबसे ज्यादा पैसे कमाए, आपको एक बार बता देता हूं कितने पैसे कमाए इंटरनेशनल मार्केट में, 7.5 मिलियन डॉलर्स सो फार। ये न्यूज जो है 23 अगस्त की है। इसी कलेक्शन की अगर मैं बात करूं तो कश्मीर फाइल्स की कलेक्शन काफी ज्यादा कम थी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। मतलब साफ है दोस्तों, भक्त जो है इस प्रोपेगेंडा को इंडिया में तो बहुत बखूबी चला लेते हैं, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट की जब बात आती है तो कंटेंट के ऊपर ही लोग फिल्म देखने का डिसीजन लेते हैं। कंटेंट अच्छा है तो फिल्म देखी जाएगी, कंटेंट अगर बुरा है तो कोई कुत्ता भी फिल्म देखने नहीं जाता। यह है कि लोगों को हर टाइम जो है असली मुद्दे से लोगों का, हमारे देश की जनता का ध्यान भटकाना। असली मुद्दे कैसे, जहां पर आरएसएस के एक फॉर्मर मेंबर ने यह बात मानी है और एफिडेविट में यह बात लिखी है कि आरएसएस जो है वो बॉम्बिंग में काफी ज्यादा इन्वॉल्व था। आपकी स्क्रीन पर रखना चाहता हूं, RSS involve in bomb blast across India claims former RSS worker. थोड़ा सा इसका डिस्क्रिप्शन भी आपको पढ़ के दिखा देता हूं। यशवंत शिंदे इनका नाम है और किसी भी गोदी मीडिया के चैनल पे आपको ये नजर नहीं आने वाली खबर, लेकिन यहां पर जरूर नजर आएगी। Yashwant Shinde, a former RSS worker, claimed in an affidavit filed in Maharashtra's Nanded court that he took part in a bomb making camp a year before 2004 Lok Sabha election and that the organization connected to the RSS were responsible for a slew of bomb explosions around the nation. दोस्तों इस खबर में साफ-साफ ये दिख रहा है कि आरएसएस का टेररिज्म के साथ क्या गहरा रिश्ता है और किस तरीके से आरएसएस जो है बॉम्ब जैसी चीजों को भी इस्तेमाल करने का काम करता है राजनीति करने के लिए और भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए। लेकिन गोदी मीडिया या फिर हमारे देश का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसके अंदर इतनी भी औकात नहीं है कि इस खबर के ऊपर, इतनी बड़ी खबर के ऊपर एक दस मिनट की भी डिबेट करके दिखाए। रूबिका लियाकत बहुत चिल्लाने का काम करती हैं, अंजना ओम कश्यप बहुत दहाड़ने का काम करती हैं, लेकिन इस खबर के ऊपर दोनों की सिट्टी पिट्टी गुल है, मुंह के ऊपर पूरी तरीके से जिप लग चुका है। इसके अलावा दोस्तों आपके सामने एक और प्रूफ रखना चाहता हूं। दो दिन पहले गणेश चतुर्थी के त्योहार पे मैंने दो फोटोज पोस्ट करी थी और लोगों को गणेश चतुर्थी की शुभकामनाएं देने का काम किया था। मैंने थोड़ी देर पहले सारे कमेंट्स पढ़ने का काम किया और मैंने देखा कि ज्यादातर जो कमेंट्स हैं वो मुस्लिम लोगों के हैं। यहां पर वो लोग जो कि मुझे बार बार वीडियोस के अंदर आके कमेंट सेक्शन में गाली देने का काम करते हैं, वो एक भी बार कमेंट करने का काम नहीं कर रहे थे। आखिरकार इसके अंदर इनका हिंदू धर्म कहां चला गया? क्यों इन लोगों ने मुझे मुबारकबाद पलट के नहीं? तो इन लोगों ने मुझे इसलिए विश नहीं करा क्योंकि इन लोगों की पूरी तरीके से जल करके राख हो गई और इन लोगों का जो मोडस ऑपरेंडी है वो हिंदू धर्म को बढ़ाना नहीं है या फिर उसकी रक्षा करना नहीं है, वो नफरत को बढ़ावा देना है। साथ इस वीडियो को यही खत्म करना चाहता हूं। कैसी लगी आपको ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर पसंद आई हो तो लाइक के बटन को, Subscribe के बटन को, बेल आइकन को जरूर दबाना। मैं इसी तरीके से भक्तों की पुंगी बजाने का काम करता हूं, लेकिन अगर आप लोग बेल आइकन को नहीं दबाओगे तो मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक नहीं पहुंच पाएगी। इन शॉर्ट भक्त जो है उनका काफी ज्यादा फायदा हो जाएगा ऐसे में, इसलिए उस बेल के आइकन को जरूर दबाइए। मेरी एक डोनेशन की ड्राइव चल रही है दोस्तों। यूट्यूब ने ऐसी वीडियोस के ऊपर पैसे देने बहुत कम कर दिए हैं, ऐसे में आपके साथ की सख्त जरूरत है। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है, वहां पर क्लिक करके आप लोग मुझे डोनेट करने का भी काम कर सकते हैं। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।